Good morning, good afternoon, good evening, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल एंड नमस्कार my friends. आशा करते हैं आप सब बढ़िया हैं। Immigration Ultimate में आपका स्वागत है। आज हम यूरोप की जिस कंट्री के बारे में जानेंगे वो कंट्री यूरोप का एक लार्जेस्ट कंट्री है और अदर्स कंट्री इसे यूरोप का जन्नत कहते हैं। आज हम ukraine के बारे में जानेंगे, डिस्कस करेंगे आप कैसे वहाँ जा सकते हैं, काम कर सकते हैं और बहुत कुछ अननोन फैक्ट जो शायद आपको नहीं पता है। तो हमारे साथ जुड़े रहिए वीडियो की एंड तक। So let start the video. दोस्तों, ukraine एक बहुत बड़ा कंट्री है और हद से ज़्यादा खूबसूरत भी। आपको seven wonders of the world यहाँ मिल जाएगा, तभी तो इसे जन्नत कहा जाता है। ukraine कंट्री रूस, बेलारूस, पोलैंड, स्लोवाकिया, हंगरी, रोमानिया और मोल्दोवा बॉर्डर को टच करता है और साउथ में इसका ब्लैक सी है। पॉपुलेशन है चार करोड़ सत्तर लाख। सत्तर परसेंट लोग यहाँ शहर में रहना पसंद करते हैं और थर्टी परसेंट लोग यहाँ गांव में रहना प्रेफर करते हैं। दोस्तों, क्या बेकिंग आपकी हॉबी है? तो ukraine आपके लिए बहुत बढ़िया कंट्री है। यहाँ की कॉफ़ी शॉप में डिफरेंट टाइप्स का बेक्ड फूड और ब्रेड मिलता है। हर कॉर्नर में आपको स्वादिष्ट ब्रेड खरीदने को मिल जाएगा। कहते हैं सारे यूरोप में ब्रेड का सप्लाई ukraine से ही होता है। ukraine में मेन ट्रांसपोर्ट है ट्रेन। यहाँ हर छोटा से छोटा शहर रेलवेज कनेक्शन से जुड़ा है। यहाँ दुनिया का डीपेस्ट मेट्रो स्टेशन है। दोस्तों, ukraine को आज़ादी ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अगस्त 1991 में मिल गया था, जब यूएसएसआर टूटकर चौदह अलग कंट्री बन गया था। वैसे ukraine की आज़ादी की आग 1982 में ही लग गई थी और 1987 में चेरनोबिल न्यूक्लियर ब्लास्ट होने के बाद लोग यूएसएसआर से तंग आ गए थे एंड आज़ादी के बाद ukraine का डेवलपमेंट देखने लायक है। ये कंट्री एक नॉन शेंगेन कंट्री है, मगर फिर भी jobs, business and development development में बहुत सारे कंट्री से आगे है।
दुनिया का सबसे बड़ा प्लेन बनाने का रिकॉर्ड ukraine के पास ही है। Antonov A N two twenty five Mriya plane Ukraine में ही बनाया गया था, जिसकी हाइट थी 88.5 मीटर्स और वेट था छः लाख चालीस हज़ार। अब बात करते हैं जॉब के लिए क्या प्रॉस्पेक्ट है इस कंट्री में। दोस्तों, ukraine में मैकडोनल्ड बहुत ही फेमस है। यहाँ हर शहर में, हर चौड़ाई पे आपको मैकडोनल्ड मिल जाएगा। और ukraine को कैपिटल ऑफ कैफ़े भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ बहुत सी कॉफ़ी शॉप्स है। इसीलिए कॉफ़ी शॉप इंचार्ज और फूड डिलीवरी की जॉब ukraine में बहुत ही पॉपुलर है। इस जॉब की सैलरी 17,000 UAH, जिसमें एकोमोडेशन कंपनी से प्रोवाइडेड है। होटल और रेस्टोरेंट में cook, waiter and facility manager की डिमांड बहुत ज़्यादा है। इस जॉब्स की सैलरी डिफरेंट है। कुक के लिए आपको पंद्रह हज़ार U A H with duty meal and accommodations मिल जाएगा। वेटर के लिए आपको ten thousand U A H with duty meal and accommodation and facility manager के लिए twenty five thousand U A H with accommodations आपको मिल सकता है। Supermarket manager, food delivery boy, assistant head sales की बहुत डिमांड ukraine में है। और अच्छी बात यह है कि वीज़ा प्रोसेस भी बहुत जल्दी हो सकता है।
Immigration Ultimate आपको क्या अलग से सहायता प्रदान कर सकता है ukraine वीज़ा के लिए? Immigration Ultimate के साथ ukraine कंपनी का डायरेक्ट टाई अप्स है। Immigration Ultimate के consultant Poland, Lithuania and Slovakia में है, जो ukraine के पड़ोसी है। Immigration Ultimate आपको सारे डॉक्यूमेंट्स बना के देगा। Immigration Ultimate आपके डॉक्यूमेंट्स को प्रोसेसिंग भी कर देगा। Immigration Ultimate आपको वीज़ा तक लगवा देगा। साथ ही साथ अब जब ukraine की कैपिटल सिटी कीव में पहुंचेंगे, हमारे कंसल्टेंट हर वक्त आपके साथ रहेंगे। फ़ूड और ब्रेड के लिए ukraine फेमस है। मेन ट्रांसपोर्ट इधर ट्रेन है। Coffee shop in charge, food delivery boy, cook, facility manager, supermarket manager jobs बहुत सारा अवेलेबल है ukraine में। वीज़ा और पेपर के लिए Immigration Ultimate आपको हर तरीके का हेल्प कर देगा। ukraine के कंपनी के साथ Immigration Ultimate कंपनी का डायरेक्ट टाई अप्स है।
सो वीज़ा के लिए कोई चिंता की बात नहीं है। तो अगर आप लोगों का प्लान है ukraine में जॉब करना, तो ukraine का गवर्नमेंट भी रेडी है आप लोगों। ये वीडियो अगर आप यूट्यूब में देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और अगर ये वीडियो आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे पेज को लाइक कीजिए ताकि हम ऐसे अच्छे वीडियोस आपके लिए बनाते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अच्छे रहिए, सुस्त रहिए। Bye bye.